जय हिंद विद्यार्थियों, मैं रामनाथ पटले इस यूट्यूब चैनल Masabji में आपका स्वागत करता हूं। विद्यार्थियों, आज के इस कालखंड में हम कक्षा 12वीं अर्थशास्त्र, कला एवं वाणिज्य संकाय के विद्यार्थियों के लिए परीक्षा उपयोगी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की श्रृंखला लेकर आए हैं। यह वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपकी समष्टि अर्थशास्त्र के अध्याय 4 आय एवं रोजगार का निर्धारण इस अध्याय से है। वर्ष 2022-23 के ब्लूप्रिंट के अनुसार इस इकाई पर कुल 12 अंकों का अधिभार है, जिसमें 6 वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे, 2 अंक वाले 3 प्रश्न इस इकाई से आएंगे। विद्यार्थियों, वीडियो में आगे जाने से पहले आग्रह है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में पहला प्रश्न है, पूर्ति अपनी मांग स्वयं उत्पन्न करती है, यह कथन है। विकल्प आ जे बी से का, ब जे एस मिल का, स कीन्स का और द रिकार्डो का। तो सही उत्तर है आ जे बी से का। दूसरा प्रश्न, general theory of employment interest and money नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? अ पीगू, ब माल्थस, स जे एम कीन्स और द मार्शल। तो सही उत्तर है स जे एम कीन्स। तीसरा, कीन्स का रोजगार सिद्धांत निम्नलिखित में से किस पर निर्भर है? अ प्रभावपूर्ण मांग, ब पूर्ति, स उत्पादन क्षमता और द इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है अ प्रभावपूर्ण मांग। पांचवा, निवेश के निर्धारक घटक कौन से हैं? विकल्प अ पूंजी की सीमांत क्षमता, ब ब्याज की दर, स आ और ब दोनों और द इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है स आ और ब दोनों। पांचवा, एमपीसी धन एमपीएस बराबर खाली स्थान। एमपीसी अर्थात उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति और एमपीएस अर्थात बचत की सीमांत प्रवृत्ति, यानी marginal propensity to consume plus marginal propensity to save, इन दोनों का योग होता है 1 के बराबर। तो सही उत्तर है बा 1। छठवां, कौन सा कथन सत्य है? अ के बराबर एक बटे एम पी सी, ब के बराबर एक बटे एम पी एस, स के बराबर एक बटे वन माइनस एम पी एस और द के बराबर एक बटे एक धन एम पी एस। तो यहाँ पर एक ऋण एम पी सी बराबर होता है एम पी एस, तो हम इसके स्थान पर एम पी एस रखेंगे तो के बराबर एक बटे एम पी एस, यानी विकल्प बा सही है।
सातवां, अर्थव्यवस्था के संतुलन की शर्त है। अ समस्त मांग बराबर समस्त पूर्ति, ब बचत बराबर निवेश, स रिसाव बराबर अंतःक्षेपण और द इनमें सभी। तो सही उत्तर है द इनमें सभी। आठवां, सामूहिक मांग का प्रमुख घटक है। विकल्प आ व्यक्तिगत उपभोग, ब सार्वजनिक उपभोग, स विनियोग और द उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर सही उत्तर है द उपर्युक्त सभी। नौवां, उपभोग फलन फलनात्मक संबंध है। विकल्प अ आय एवं बचत का, ब आय एवं उपभोग का, स उपभोग एवं बचत का और द उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर है ब आय एवं उपभोग का। दसवां, कीन्स के अनुसार समस्त मांग बराबर है। विकल्प अ सी धन एस, ब सी धन आई, स सी धन आई धन जी और द सी धन आई धन जी धन एक्स माइनस एम। यहाँ पर सही उत्तर है ब सी धन आई। समग्र मांग प्रत्याशित उपभोग और प्रत्याशित निवेश के योग के बराबर होती है। प्रश्न क्रमांक दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नंबर एक, एक दो क्षेत्रीय बंद अर्थव्यवस्था में खालिस्तान क्षेत्र तथा उत्पादक क्षेत्र शामिल होते हैं। तो यहाँ रिक्त स्थान में हम लिखेंगे गृहस्थ क्षेत्र या उपभोक्ता तथा उत्पादक क्षेत्र शामिल होते हैं। दूसरा, एमपीएस अतिरिक्त आय की प्रति इकाई खालिस्तान को दर्शाती है, यहाँ हम लिखेंगे बचत। तीसरा, खालिस्तान के नियम जेबी से ने दिया, तो बाजार का नियम जेबी से ने दिया। चौथा, कीन्स का रोजगार सिद्धांत न्यून मांग का सिद्धांत भी कहलाता है। पांचवा, एपीएस धन खालिस्तान बराबर एक, तो यहाँ पर हम लिखेंगे एपीसी, अर्थात एपीएस धन एपीसी बराबर एक। Average propensity to save plus average propensity to consume is equal to one. छठवां, प्रतिष्ठित दृष्टिकोण के अनुसार मजदूरी कटौती बेरोजगारी को समाप्त कर सकती है। सातवां, कीन्स का रोजगार सिद्धांत खालिस्तान पर निर्भर है, यहाँ हम लिखेंगे प्रभावपूर्ण मांग। आठवां, खालिस्तान अतिरिक्त मांग की माप है, तो यहाँ हम लिखेंगे स्फीतिक अंतराल, स्फीतिक अंतराल अतिरिक्त मांग की माप है। नौवां, अर्थव्यवस्था में खालिस्तान का बजट बनाकर न्यून मांग को ठीक किया जा सकता है, यहाँ हम लिखेंगे घाटे का बजट। दसवां, स्फीतिक अंतराल को नियंत्रित करने के लिए बैंक दर में खालिस्तान की जानी चाहिए, यहाँ हम लिखेंगे वृद्धि की जानी चाहिए।
प्रश्न क्रमांक तीन, सत्य असत्य बताइए। नंबर एक, कीन्स का सिद्धांत दीर्घकालीन दृष्टिकोण पर आधारित है, असत्य, यह अल्पकालीन दृष्टिकोण पर आधारित है। दूसरा, रोजगार के संतुलन स्तर पर भी कुछ श्रमिक बेरोजगार रह सकते हैं, सत्य। तीसरा, उपभोग फलन अपूर्ण रोजगार साम्य की व्याख्या करता है, सत्य। चौथा, भविष्य में ब्याज दर में वृद्धि बचतों को कम कर देती है, असत्य। पांचवा, जिस अनुपात में आय बढ़ती है उसी अनुपात में उपभोग व्यय नहीं बढ़ता है, सत्य। छठवां, अपूर्ण रोजगार अभावी न्यून मांग का परिणाम है, सत्य। सातवां, रिकार्डो ने प्रतिपादित किया कि पूर्ति स्वयं अपनी मांग सृजित करती है। विद्यार्थियों, वैसे तो रिकार्डो और जेबी से ये एक ही विचारधारा के अर्थशास्त्री कहलाते हैं, लेकिन पूर्ति स्वयं अपनी मांग सृजित करती है जेबी से का कथन है, तो यहाँ पर हम इसे असत्य कह सकते हैं। सातवां, कीन्स की अर्थव्यवस्था में न्यून मांग की दशा को अपूर्ण रोजगार संतुलन कहा जाता है, सत्य। नौवां, समग्र मांग आय से ऋणात्मक रूप से संबंधित है, असत्य। और दसवां, आय का या तो उपभोग कर लिया जाता है या निवेश किया जाता है, सत्य। चौथा प्रश्न, सही जोड़ी बनाइए। कॉलम ए में पहले नंबर पर है वन माइनस एपीसी, इसकी जोड़ी हम बनाएंगे स एपीएस से, one minus APC is equal to APS. दूसरा, delta C upon delta Y, इसकी जोड़ी हम बनाएंगे अ एमपीसी से, marginal propensity to consume is equal to delta C upon delta Y, यानी उपभोग में परिवर्तन के बटे आय में परिवर्तन। तीसरा, एक धन एमपीसी, इसकी जोड़ी बनाएंगे द एमपीएस से। चौथा, सी अपान वाई, इसकी जोड़ी हम बनाएंगे एपीसी, अर्थात उपभोग के बटे आय बराबर APC, average propensity to consume. पांचवा, delta I upon delta Y, इसकी जोड़ी हम बनाएंगे MPI, marginal propensity to investment, निवेश में निवेश में परिवर्तन बटे आय में परिवर्तन। छठवां, आई अपान वाई, तो एवरेज प्रोपेंसिटी टू इन्वेस्टमेंट। सातवां, सामूहिक मांग, इसकी जोड़ी हम बनाएंगे का उपभोग धन बचत से। आठवां, सामूहिक पूर्ति, इसकी जोड़ी हम बनाएंगे प समष्टि अवधारणा। और नौवां, शुद्ध निर्यात, इसकी जोड़ी ग निर्यात ऋण आयात। दसवां, बचत, इसकी जोड़ी ख आय ऋण उपभोग से। प्रश्न क्रमांक पांच, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। नंबर एक, किसने कहा पूर्ति मांग को स्वयं जन्म देती है? उत्तर लिखेंगे जे बी से। दूसरा, कौन सा निवेश आय के प्रति लोचपूर्ण होता है? प्रेरित निवेश। तीसरा, रोजगार का परंपरावादी सिद्धांत किस प्रतियोगिता की मान्यता पर आधारित है? पूर्ण प्रतियोगिता।
चौथा, कीन्स ने अपने सिद्धांत में किस अर्थव्यवस्था की मान्यता ली है? समाजवादी अर्थव्यवस्था की। पांचवा, अल्पकाल में प्रभावपूर्ण मांग बढ़ाने हेतु किसे बढ़ाना संभव नहीं होता? उत्तर है समग्र पूर्ति को। छठवां, वन माइनस एपीसी के बराबर क्या होता है? तो यहाँ हम लिखेंगे वन माइनस एपीसी बराबर एपीएस यानी बचत की औसत प्रवृत्ति। सातवां, पूंजी की सीमांत दर किसके बराबर होती है? पूंजी की सीमांत दर से आशय है निवेश के फलस्वरूप प्रतिफल की आशा। पूंजी की सीमांत दर प्रतिफल की प्रत्याशित दर के बराबर होती है। आठवां, पूर्ण रोजगार हेतु किसमें वृद्धि आवश्यक होगी? इसका उत्तर है प्रभावपूर्ण मांग। नौवां, उपभोग फलन का समीकरण क्या है? C बराबर एफ इंटू वाई। एफ यहाँ फलन को प्रदर्शित करता है। दसवां, एमपीसी तथा एमपीएस का संबंध क्या है? तो एमपीसी धन एमपीएस बराबर एक, यानी उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति धन बचत की सीमांत प्रवृत्ति बराबर एक। तो विद्यार्थियों, इस प्रकार आज के इस कालखंड में समष्टि अर्थशास्त्र के अध्याय चार आय और रोजगार का निर्धारण, इस अध्याय के परीक्षा उपयोगी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की जानकारी हमने आपको दी। निश्चित ही यह आपकी आगामी अर्धवार्षिक वार्षिक परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसे अपने सहपाठियों से भी शेयर करें। और पुनः आग्रह है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह परीक्षा उपयोगी अध्ययन सामग्री के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।